Assalamu alaykum beautiful viewers and welcome back to your channel technology for you तो आज की वीडियो में guys हम बात करने वाले हैं Huawei की तरफ से Huawei के latest handset Y7 Prime 2019 के बारे में Guys इसमें आपको पता है पहले भी variant आप चुकी है जो इसका 2018 model था वो काफी जादा popular guys रहा था काफी जादा उसकी sale हुई थी और काफी एच्छा guys वो model भी था अब guys launch का रहा है Huawei 2nd February को Huawei Y7 Prime 2019 तो आज की वीडियो में guys हम इस पर detail के साथ बात करेंगे इसकी specification के बारे में किस camera के साथ की launch हो रहा है क्या memory है क्या इसका battery timing है overall guys आपको इसकी specification बताऊंगा मैं वीडियो में तो guys वीडियो को end तक जूर देखिया क्योंकि आज की वीडियो आपके लिए बहुत जादा special होने वाली है तो चलिए guys बिना time waste की आज की इस amazing वीडियो को start करते हैं तो सबसे पहले guys बात कर लेते हम इसकी memory के बारे में तो guys जो memory का portion है वहाँ पे हमें guys 3GB RAM और 32GB की internal storage देखने को मिल जाती है उसके बाद guys memory card के आपको support 512GB तक देखने को मिल जाएगी means के आप अब तूफ 512GB तक memory card support करता है Huawei Y7 Prime 2019 उसके बाद guys बात का लेते हैं अब हम इसके android video की तो guys यहाँ पे आपको 8.1 audio देखने को मिलेगा उसके बाद guys sim slot की बात करते हैं तो यहाँ पे guys आपको hybrid sim slot का option देखने को मिल रहा है और guys 4G supported है यह phone उसके बाद guys अब बात का लेते हैं इसके processor के बारे में तो यहाँ पे guys आपको 1.8 GHz का octa code का processor देखने को मिल जाता है CPU के बात करते हैं तो वो आपको Qualcomm Snapdragon 450 की chipset देखने को मिल जाती है और यहाँ पे guys आपको Android GPU 509 देखने को मिल जाता है means के आपको processor normal इस price range में एक normal processor मिल रहा है तो अब बात कर लेते हैं इसकी screen के बारे में तो screen पे guys आपको 6.2 इंचिस की IPS LCD screen देखने को मिल जाती है जिसकी resolution guys 720 to 1520 की है means के यहाँ पे आपको HD resolution देखने को मिल रही है screen का size आपको काफी अच्छा देखने को मिल रहा है आपको infinity display देखने को मिल रहा है यहाँ पे उसके बाद guys उपर वाली center वाली side में आपको notch देखने को मिल रहा है जो camera है आपको बहुत ही प्यार design guys देखने को मिल रहा है overall phone का काफी जादा slim है phone उसके बाद guys screen का design इस phone का बहुत ही प्यारा design किया गया है आपको एक काफी premium look provide करता है camera की यहाँ पर गाइस बात का लेता है यहाँ पर आपको AI camera देखने को मिल जाएंगे बैपर गाइस आपको dual camera setup देखने को मिलेगा एक है 13 megapixels का camera और दूसरा है guys 2 megapixels का camera with depth sensor तो यहाँ पर गाइस front side पर आपको 16 megapixels का camera देखने को मिलेगा जिससे आप full HD video record कर सकते हैं 30 fps उसके बाद गाइस आपको सारे mood मिल जाएंगे HDR, panorama, slow-mo, time-lapse बगएरा आपको सारे features यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे तो camera के लिए भी guys यह phone एक कफी अची option है उसके बाद guys आप बात का लेते हैं बैटरी के बारे में तो बैटरी पर guys यहाँ पर कमाल हो गया यहाँ पर guys आपको 4000 mAh की यानि के 4000 mAh की एक बड़ी बैटरी देखने को मिल रही है और टू डेस का आपको कहा जा रहा है के talk time means का guys आप टू डेटा कि से यूज़ कर सकते हैं अपने phone को एक आपको 4000 mAh की यहाँ पर बैटरी देखने को मिलेगी और guys amazing बात यह fast charging sport के साथ आ रहा है आपकी एक तो बैटरी भी काफी जल्दी चार्ज होड़े क्योंके fast charging की sport है उसके बाद बैटरी भी काफी बड़ी है आपको एक दिन में दो-दो मरतवा चार्ज करनी नहीं पड़ेगी यहाँ पे guys आपको 4000 mAh की बैटरी देखने को मिलेगा जो कि काफी अची बात है gaming के लियासे भी क्योंके अगर जब आप gaming कर रहे होते हैं तो आपको काफी ज़्यादा बैटरी कंजियूम और यह होती है तो gaming भी यहाँ पे guys आप काफी अची कर सकते हैं बात कर लेते हैं sensors की तो यहाँ पे आपको fingerprint sensor देखने को मिलेगा gyroscope और सारे sensor देखने को मिलेंगे तो अगर आप guys overall मेरा experience पूछते हैं तो अभी तो यूज नहीं किया है सैट कि इसके specs fashion के लिया से अकर हम बात करते हैं तो मुझे अभी तक यह phone काफी अच्छा लग रहा है आप guys इसके मैं price बताता चलूँ क्योंकि अपनी price range में काफी अच्छा compete कर रहा है इस टाइम guys इस प्राइस के साथ launch हो रहा है वो है 28,500 means कि 28,500 की price range में ये phone launch किया जाएगा अगर guys इसी price range में ये phone launch होता है तो आपके लिए काफी अच्छी option है मुझे guys overall ये phone काफी ज़्यादा पसंद आया है तो 2 February को ये launch होड़ा है phone अगर आप लोग इने buy करना है तो जूर buy कीज़ेगा मुझे एक काफी अच्छी device लगी है so I hope guys आप लोग को मेड़ी आज की वीडियो पसंद आई होगी अगर आप लोग को मेड़ी आज की वीडियो पसंद आई है तो प्लीज इसे like और पर फेंड के साथ share जरूर कीज़ेगा और इस साइट पर guys मेरे चैनल का face और अगर उस पर क्लिक करके आप में चैनल को subscribe कर सकते हैं और bell icon को like लाजमी दुबाईएगा ताकि मैं जो भी नई वीडियो अपलिट करूँ उसका notification सबसे पहले आपको receive हो जाए तो आज की वीडियो में इतना है गाइस थैंक यू फो वाचिंग आला हाफिज एंड सब्सक्राइब सब्सक्राइब सब्सक्राइब